जय श्री राधे। ये आपने बहुत अधिक सोच लिया, सौ अश्वमेध यज्ञ। अरे एक आध सोच लेते कलयुग में तो वैसे भी अश्वमेध यज्ञ, अश्वमेध गवालंबम पलपैतृकम संन्यासम पंच एते वर्जयेत, कलयुग में ये तो है ही नहीं। संकल्प का अर्थ यह है, इसमें जोर जो दिया गया है वो पाप का फल ना मिलने पर किया गया है। दूसरे युगों में यदि हमारे अंदर कोई दुर्भावना आई कि मैं आपको किसी तरह से ठग के आपके दो लाख रुपए अपने कर लूं, तो ये मानसिक पाप हो जाता था और मानसिक पाप का मानसिक फल मिल जाता था और ऐसे ही मानसिक पुण्य का भी मिल जाता था। लेकिन कलयुग में मानसिक रूप में किए गए दुर्विचार का फल नहीं मिलेगा, इस बात पर ज़्यादा जोर है। और संकल्प मात्र, संकल्प मात्र का मतलब इसको जैसे आपने कभी देखा हो, पंडित लोग अनुष्ठान कराते हैं ना कि हमें गौदान करना है तो पहले हाथ में जल लीजिए, ओम विष्णु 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 अहम गौदान संकल्पम कर्मावहे, मैं गौदान देने का संकल्प करता हूँ, पृथ्वी पर जल छोड़ दीजिए, जल छोड़ दीजिए। तो ये आपने संकल्प कर लिया कि मैं देने का संकल्प करता हूँ, तो संकल्प मात्र से आपको पुण्य का अकाउंट खुल जाएगा। फिर आप जब गौदान देंगे तब उसका फल भी मिल जाएगा। और यदि आप संकल्प के विरोध में जाएंगे, संकल्प अधूरा रह जाएगा, तो वो आपके ऊपर ऋण चढ़ जाएगा। वो इस जन्म में या अगले जन्म में एक गऊ आपको देनी ही पड़ेगी, नहीं तो पितृ ऋण, ऋषि ऋण, फलाना ऋण, फलाना ऋण, दिकाना ऋण, ये जो ऋण है चार पांच तरह के, वो ऋण चढ़ा चढ़ेगा। तो संकल्प का अर्थ वहाँ ये सोच लेने से इन्होंने व्याख्या कर दी है, सोचने मात्र से। सोचने मात्र मेरे अनुमान से नहीं आता है। ऐसे तो आप देख लीजिए नमूना, आपने सोच लिया अश्वमेध यज्ञ, कहाँ से फल मिल जाएगा। सोचना नहीं, संकल्प से। संकल्प करना पड़ेगा जल लेके, और संकल्प करते ही पुण्य का वो शुरू हो जाएगा प्रवाह, और अंत में आपको वो गौदान करनी ही पड़ेगी, और जो आपने संकल्प किया है वो कार्य करना ही पड़ेगा। यह अलग बात है कि संकल्प करने से आपको पुण्य का फल शायद मिल भी जाए, लेकिन वो संकल्प पूरा तो करना ही पड़ेगा। नहीं करेंगे तो आप अपराधी होंगे, पाप के भागी होंगे। जय श्री राधे। ऐसा मेरे को समझ आता है, ये बहुत गूढ़ गूढ़ प्रश्न लाते हो भैया, मैं बड़ा सामान्य सा कम पढ़ा लिखा आदमी हूँ, ये इतने गहरे गहरे प्रश्न लाते हो कि मैं मैं भी परेशान हो जाता हूँ। जय श्री राधे, जय निताई।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल।